ला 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 ला।
दुनिया भर में देखो जानवरों का डंका बाजे, सभी देशों के तख्तों पर बस जानवर ही साजे। देखो जानवर ही साजे, जानवर ही साजे।
भैया सुनने वालों को मेरा नमस्कार। ANIMAL FARM के दूसरे एपिसोड में आप सबका स्वागत है। इसके तीसरे ही दिन बूढ़े मेजर ने सदा के लिए आँखें मूंद लीं और इस दुनिया से रुखसत हो गए। मार्च का महीना शुरू हो चुका था और मैनर फार्म में जानवरों के बीच गुप्त रूप से क्रांति की गतिविधियाँ चलती जा रही थीं। बूढ़े मेजर के शब्द उन सबको अब भी प्रेरणा दे रहे थे। सबको समझाने और सिखाने का काम सुअरों के जिम्मे था, क्योंकि वही सबसे अकलमंद माने जाते थे। और इन सब में भी सबसे अगुआ थे दो सुअर, नेपोलियन और स्नोबॉल। नेपोलियन एक कुछ खूंखार शक्ल का बड़े डील डॉल वाला सुअर था, जो बोलता कम था पर अक्सर अपनी बात मनवा लेता था। उधर स्नोबॉल एक प्रभावशाली वक्ता था, अच्छा बोलता था और नई नई चीज़ों के बारे में सोच भी पाता था, पर उसका दबदबा नेपोलियन से कुछ कम था। बाकी सुअरों में था गोल मटोल चमकीली आँखों वाला स्क्वीलर, जो दाएँ से बाएँ पैर पे फुदक फुदक कर अपनी दुम हिला हिला कर अपनी बात समझा लेता था। सब जानते थे कि क्रांति जरूर आएगी, मगर कब, कैसे और किस रूप में आएगी ये कोई नहीं जानता था। धीरे धीरे जानवरों ने इंसानों की डाली हुई बुरी आदतें छोड़ दी, जैसे मौली ने शक्कर खाना और बालों में रिबन बांधना। तीनों सुअरों ने मिलके स्वर्गवासी मेजर की सीख पर आधारित एक सोच स्थापित करी, जिसका नाम रखा जानवर पंथ। और धीरे धीरे जानवर पंथी मैनर फार्म में बढ़ती चली जा रही थी। रोज रात को विशेष सभाएँ बुलाई जाती, जिनका अंत हमेशा इंग्लैंड आयरलैंड के जानवरों वाले क्रांति गीत से होता। और फिर अचानक एक दिन वो पल आ ही गया, क्रांति का पल, संग्राम की घड़ी। हुआ यूँ कि मिस्टर जोन्स अदालत में एक केस हार गए थे हाल ही में, और उसके बाद से वो कुछ ज़्यादा ही शराब पीने लगे थे। अक्सर वो एक कुर्सी में धंसे बस अखबार पढ़ते रहते या शराब पीते रहते। उनके फार्म में काम करने वाले लोग भी आलसी और कामचोर हो गए थे। एक दिन तो हद ही हो गई। मिस्टर जोन्स शराब पीने शहर में गए एक शाम और अगले दिन की दोपहर तक लौटे और आते ही पढ़ के सो गए। जानवरों को चारा पानी तक देना भूल गए।
माना कि उन्होंने ये जानबूझकर नहीं किया था, मगर जानवरों ने इसे अपने ऊपर हो रहे अत्याचार का सबसे भीषण वार समझा और वो मैदान में उतर आए। फिर क्या था? सबने एक साथ चीखना, चिल्लाना, रेंकना, रंभाना और गुर्राना शुरू कर दिया। भूख से पागल हो गए जानवर इधर उधर हड़कंप मचाने लगे। मिस्टर जोन्स और उनकी पत्नी ने जब ये कोलाहल सुना तो दोनों खिड़की पर आए और नीचे झांका और वहाँ का दृश्य देखकर दंग रह गए। मिस्टर जोन्स ने फ़ौरन अपने सहायकों को बुलाया और उनके साथ मिलकर वो जानवरों पर काबू पहन पाने नीचे पहुँचे और सबने सोटे, कोड़े, चाबुक की सहायता से जानवरों को मार मार के काबू पाना चाहा। अब तो भूख और गुस्से से बिलबिलाते जानवर और भड़क उठे। अब तक तो वो खाली अपना चारा ना मिलने के कारण एक विरोध का प्रदर्शन कर रहे थे, मगर अब इस अत्याचार से वो ऐसे गुस्से में आए कि उन्होंने मिस्टर जोन्स और उनके सहायकों पर आक्रमण कर दिया। ऊपर मिस्टर जोन्स की पत्नी ने जब ये नज़ारा देखा तो उन्होंने फ़ौरन दो चार कपड़े एक बैग में ठूंसे और पीछे के दरवाजे से निकल भागी। मिस्टर जोन्स ने उन देखा कि वो सड़क पे दौड़ी जा रही हैं। इधर जानवरों ने मिस्टर जोन्स और उनके सहायकों को खदेड़ खदेड़ के मैनर फार्म के मुख्य द्वार से बाहर कर दिया और द्वार बंद कर दिया। और यूँ अचानक मैनर फार्म अब उनके कब्जे में था और वो आज़ाद थे। चकित जानवरों ने पहले तो पूरे मैनर फार्म में घूमकर एक विजयी दौड़ लगाई और उसके बाद अस्तबल कोठार वगैरह में घुसकर नकेल, चाबुक और सोटे और ऐसे सब उपकरण जो इंसानों ने उन्हें बांधने और नाथने के लिए प्रयोग किए थे, उन सबको लाकर कुएँ में डाल दिया। इसके बाद नेपोलियन ने उन सबको दुगना चारा दिया और सबने बड़े खुश होके चारा खाया और फिर अपना क्रांति गीत गाया बड़े जोश से और गाते ही चले गए पूरे सात बार। इसके बाद सभी जानवर थक कर सो गए। आज़ादी के पहली सुबह जब उन सबने आँखें खोली तो पिछले दिन की जीत के बारे में सोचकर फूले न समाये और कुलाचे भरते रहे उस पूरे फार्म में जो अब सिर्फ़ उनका था। इसके बाद स्नोबॉल और नेपोलियन के नेतृत्व में वे मिस्टर जोन्स के घर में घुसे और वहाँ नरम गद्देदार बिस्तर और गुदगुदे कालीन और तमाम ऐशो आराम देखकर चकित रह गए।
सबने तय किया कि ये घर एक म्यूज़ियम की तरह रखा जाएगा और कोई भी जानवर इसमें नहीं रहेगा। स्नोबॉल और नेपोलियन ने खुलासा किया कि पिछले तीन महीनों में उन्होंने मिस्टर जोन्स के बच्चों की किताबों से पढ़ना लिखना सीख लिया था। और अब मैनर फार्म की तख्ती उतारी गई। काला और सफ़ेद पेंट लाया गया और स्नोबॉल ने अपने खुर में पेंट ब्रश पकड़ के बड़े इत्मीनान से धीरे धीरे लिखा ANIMAL FARM, और वो तख्ती मुख्य द्वार के ऊपर टांग दी गई। इसके बाद जानवर पंथी के सात नियम काली पेंट हुई दीवार पर बड़े बड़े सफ़ेद अक्षरों में पेंट किए गए और स्नोबॉल ने उन्हें सब जानवरों को पढ़ के सुनाया। नियम इस प्रकार थे। पहला नियम, चलता जो टांगों पर दो, उसको तुम दुश्मन समझो। दूसरा नियम, उड़ता हो या टांगे चार, वही तुम्हारा असली यार। तीसरा नियम, कपड़े लत्ते इंसानों के, हम तो बस नंगे अच्छे। चौथा नियम, सोए इंसानी बिस्तर पर जो धिक्कार का पात्र समझो उसको। पांचवा नियम, मदरा पान को ना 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 दारू ना बीड़ी फूंकना। छठा नियम, जब भाई न भाई को मारेगा तब अत्याचार हारेगा। और सातवां नियम, ना कोई ऊँचा ना नीचा है, हम सब हैं बराबर। होशियार जानवर ये सातों नियम सुन के उन्हें बार बार दोहरा के रटने लगे और अपने से कम अक्ल वालों को समझाने लगे। साथियों, स्नोबॉल ने कहा, इस साल की फसल जोन्स के जमाने से ज्यादा होनी चाहिए, दुगनी होनी चाहिए। हम सबको दिखा देंगे कि हम किसी से कम नहीं, कम नहीं, कम नहीं, हम किसी से कम नहीं। सभी जानवर एकजुट होकर बोल उठे। तभी तीन गायों ने एक अजीब स्वर में रंभाना शुरू किया। चौबीस घंटे हो गए थे और उनको दुहा नहीं गया था। सुअरों ने फौरन बाल्टियाँ मंगवाई और गायों को दुहा गया और देखते ही देखते पाँच बाल्टी मलाईदार दूध सबके सामने था। इतना सारा दूध, किसी ने कहा, इसका क्या होगा? मित्रों, नेपोलियन ने कहा, दूध की चिंता आप मत कीजिए, वहाँ खेतों में फसल खड़ी तैयार है, आप लोग स्नोबॉल के साथ जाइए और उस पर ध्यान दीजिए। दूध वगैरह की चिंता करना अब हमारा काम है।
सभी जानवर स्नोबॉल के नेतृत्व में खेतों पर काम करने गए और शाम तक थक के लौटे। जब वो लौट के आए तो उन्होंने देखा कि दूध की बाल्टियाँ नदारद थीं। शायद वे सही तौर पर ठिकाने लगाई जा चुकी थीं।
इंग्लैंड आयरलैंड के सभी जानवर जानवर दुनिया भर के सब। देखा मैंने सुंदर सपना कान लगा कर सुन लो अब।